जेम्स वेब स्पेस टेलिस्कोप हमारी अरली युनिवर्स की समझ में क्रांती ला रहा है। ये उन दूर मौजूद आकाश गंगाउं और वहाँ पर चल रही कॉस्मिक प्रोसेसिज को आश्चर जनक रूप से पूरे विस्तार के साथ हमारे सामने उजागर कर रहा है। लेकिन हर एक नई खोज के साथ ये कुछ कंट्रोवर्सीज और बहुत बड़े सवालों को भी हमारे सामने पेश कर रहा है। विशेश रूप से ब्रहमांड के एक बहुती महतपूर्ण योग री आयोनाजेशन के बारे में। री आयोनाजेशन हमारे योनिवर्स की टाइम लाइन में एक बहुती महतपूर्ण समय है। माना जाता है कि ये डार्क एज बिग बैंक के करीब एक बिलियन साल बाद जाकर खत्म होई थी। लेकिन जे डिवलिस्टी के हाल ही के डेटा ने इस टाइम लाइन को चुनौती दे दी है। जेम्स बेब स्पेस टेलिस्कोप के लेटेस्ट अब्जरवेशन के अकॉर्डिंग री आइनिजिशन का दौर हमारे अनुमानित समय से करीब 350 मिलियन साल पहले ही खत्म हो गया था। जिससे कि हमारे द्वारा बनाए गए मॉडल्स पर अब सवाल उठने लगे हैं क्या हमने आज तक जो भी इस युनिवर्स के जन्म के बारे में पढ़ा है क्या वो सारी चीजें हमारे द्वारा मानी गई बड़ी बड़ी थेयरीज जो इन मॉडल्स पर आधारित ही बनाई गई हैं क्या वो सब गलत हैं आज की इस वीडियो में हम री आयोनाजिशन पीरेड को ब्रेकडाउन करेंगे और ये जानेंगे कि कैसे जी ड्वार्स टी की खोजें कॉस्मोलाजिस्ट के बीज तनाव पैदा कर रही हैं और कैसे नई थेयरीज हमें जी ड्वार्स टी से मिल हैं या फिर हमेशा से हम इस ब्रहमांड को डिफाइन करने में कोई बहुत बड़ी गलती करते आई हैं आए जानते हैं कि कैसे जी ड्वार्स टी इस ब्रहमांड के नियमों को दोबारा लिखने में हमारी मदद कर सकता है और इसका मतलब हमारी युनिवर्स के ओरिजिन और ह क्या हो सकता है वैग्यानिक इसे लेकर पूरी तरह से confused हैं बिल्कुल वैसे ही जैसे आप multiple accounts बना कर funds जाते हो तो बिल्कुल ध्यान से सुनिए क्योंकि multiple accounts के लिए ये टूल आपके लिए super important होने वाला है अगर आप एक ही सिस्टम पर multiple accounts चला रही हैं अगर आप पकड़े जा पास है क्योंकि go login multiple accounting के लिए best browser है इसका anti-detection system आपके accounts को ban होने से रोकता है और वैसे भी multiple accounts को manage करना किसी nightmare से कम नहीं है login, logout, tabs को switch करो बहुत time waste होता है इन सब में लेकिन go login के साथ आप अपने सारे accounts एक ही जगह पर manage कर सकते हैं ये आपके लिए game changer हो सकता है आपके social media के multiple accounts, affiliate accounts और even e-commerce के accounts भी आप एक ही जगह से manage कर सकते हैं आप एकी device से अपने सारे काम कर पाओगे, किसी भी account पर कोई restriction नहीं आएगी, कोई red flag नहीं आएगा क्योंकि go login आपको under the radar रहने में help करेगा और इसका सबसे best part पता है क्या है, आपको एक बहुती special offer मिलने वाला है, description में दिये गए link से आपको इस super easy browser पर 40% तक का discount मिल जाएगा Seriously, अगर आप अपना time save करना चाहते हैं, accounts को protect करना चाहते हैं, तो go login से बहतर आपके लिए कुछ भी नहीं है, क्योंकि go login multiple accounting के लिए best browser है तो चलिए यहाँ पर तो आपकी confusion खत्म हो गई, लेकिन JWST की findings हमें और भी ज़्यादा surprise करने वाली है What is the epoch of re-ionization? Re-ionization period हमारे ब्रहमांड की cosmic history में सबसे महतपून periods में से एक है यह Big Bang के लगबग 100 million साल बाद शुरू हुआ था, जब ब्रहमांड में पहले तारे और पहली कुछ galaxies का निर्मान शुरू हो गया था उन तारों ने intense ultraviolet radiation emit करना शुरू कर दिया था, जो कि इतना ताकतवर था कि hydrogen atoms को तोडने के लिए वो काफी था इस radiation ने उन शुरूआती hydrogen atoms को protons और electrons में तोड़ दिया और यह re-ionization की प्रक्रिया धीरे धीरे पूरे universe में फैल गई जिससे हमारा ब्रहमांड एक neutral state से ionized condition में चला गया जो ब्रहमांड पहले ठंडा हुआ करता था, अब वो गर्म हो चुका था hydrogen हमारे पूरे ब्रहमांड में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला element है इसी लिए re-ionization period के दौरान ब्रहमांड में आने वाले changes बहुत ही गहरे थे जो लगभग इसमें मौझूद 75% मैटर को सीधे तोर पर प्रभावित कर रहा था इस period के दौरान जो galaxies बन रही थी, उनके बीच मौझूद गैस पूरी तरह से transparent हो चुकी थी जिसे की light को बाहर निकलने का एक मौका मिल चुका था और इसी दौरान light पहली बार इस universe में सोतंतर रूप से travel कर पा रही थी ये परिवर्तन बहुत ही critical थे क्योंकि आज हम जिन galaxies को देखते हैं, इसी ने उन galaxies, उन आकाश गंगाओं को आकार दिया है और ये निर्धारित किया है कि ब्रहमांड में ये सारचनाएं तेजी से बढ़ सकें यानि re-ionization period के दौरान हमारे ब्रहमांड ने उस आकार को लेना शुरू कर दिया था जिसे आज हम देख पा रही हैं re-ionization का ये दौर तब खत्म हुआ जब हमारे पूरे ब्रहमांड में मौजूद हाइड्रोजन पूरी तरह से आयोनाइजड नहीं हो गई और हमारे astronomers का ये मानना है कि ये फेज बिग बैंक के करीब करीब एक अरब साल तक चला होगा लेकिन हाली में JWST दौरा की गई खोज से हमें ये पता चला है कि re-ionization का वो दौर हमारी सोच से कहीं पहले खत्म हो चुका था साड़े 500 से लेकर साड़े 600 मिलियन साल पहले ही re-ionization का वो युग खत्म हो चुका था और यदि ये सच है तो शिरुवाती युनिवर्स के हमारे मॉडल्स को एक बड़े पैमाने पर सुधारने की जरुरत है और ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी परिशानी भी बन सकता है हमारे लिए ये नए रिजल्ट्स एक्साइटिंग तो हैं लेकिन ये किसी पहली से कम नहीं है हमारे एस्ट्रॉनमर्स ने पहले re-ionization period को जब study किया था तो वो cosmic microwave background के आधार पर किया था जो कि Big Bang के बाद का afterglow है और Lyman Alpha Forest के आधार पर भी बहुत सी studies की गई जो कि hydrogen absorption lines का एक pattern है इन दोनों methods को जब साथ में मिलाया गया तो वहां से हमें एक idea हुआ कि re-ionization का period Big Bang के करीब एक billion साल तक चला होगा लेकिन जब JWST ने early universe में और भी अंदर जहांक कर देखा तो हमें जो surprise मिला उसे हम अपनी timeline पर कहीं place ही नहीं कर पा रही है JWST's surprising findings James Webb Space Telescope ने astronomers को ब्रहमांड में पहले की अपिक्षा कहीं ज़्यादा अंदर तक जहांकने का मौका दे दिया है समय में इतना पीछे हम पहले कभी नहीं गई थे JWST ने re-ionization era के एकदम बीच ओ बीच जहांक कर देखा है और वहां पर हमें बहुत ही ज़्यादा चौकाने वाली चीजे मिली है हमारे अंदाज इसे कहीं ज़्यादा और कहीं ज़्यादा extreme ultra wallet emitting galaxies वहां पर मौझूद थी ये bright और energetic galaxies इतनी ज़्यादा powerful है कि ये अकेले ही पूरे universe को ionize कर सकती थी जो हमारे इस belief को चुनोती देता है कि ionization की प्रक्रिया एक बहुत लंबी और धीमी प्रक्रिया थी और वो धीरे धीरे अर्बों साल के अंतराल में जाकर खत्म हुई होगी ये खोज हमें बताती है कि re-ionization period हमने जितना सोचा था उसे सैंकडों मिलियन साल पहले ही खत्म हो गया होगा क्योंकि early universe में उन बहुती चमकदार galaxies का पाया जाना ये दर्शाता है कि उन galaxies नहीं ब्रहमांड को ionize कर दिया होगा लेकिन अब यहाँ पर दिक्कत यह है कि अगर re-ionization period इतनी जल्दी समाप्त हो गया था तो cosmic microwave background और lyman alpha forest ये दोनो reliable cosmic indicators हमें आज की तुलना में अलग दिखने चाहिए थे और यही difference JWST की observations और हमारे models के बीच एक बहुत बड़ी tension पैदा कर रहा है हलाकि वैग्यानिक इसके solutions को खोजने में लगे हुए हैं लेकिन फिर भी अगर James Webb की observations सही साबित होती हैं तो सवाल हमारे बनाए गई models पर होने वला है तो इसका क्या कारण हो सकता है एक संभावना तो ये है कि हमारे वर्तमान के जो models हैं उनमें कुछ बहुती महत्पूर्ण processes शायद हमने miss कर दी हैं जैसे की recombination जहाँ पर ionized protons और electrons दोबारा से natural hydrogen का atom बनाने के लिए combine हो गई थे अगर recombination जैसा की हमने सोचा था उससे कहीं ज़्यादा तेजी से हो रहा था तो उस समय पूरे universe को ionized बनाई रखने के लिए extra ultraviolet radiation की जुरुत पड़ी होगी जो की JWST की findings में हमने देखा है और JWST इस चीज को अच्छी तरह से explain कर सकता है दूसरी संभवना ये है कि शिरुवाती universe में जो शिरुवाती galaxies बन रही थी वो हमारी सोच से कहीं ज़्यादा तेजी से evolve हो रही थी जिससे वो काफी ज़्यादा मात्रा में ultraviolet radiation को आसपास के space में release कर रही थी मतलब ये है कि JWST ने जो भी देखा वो हमारे शिरुवाती ब्रहममंड में cosmic evolution का एक unexpected phase है लेकिन जब तक और data नहीं आता हमारे वैग्यानिक इन आश्चरे चकित कर देने वाली खोजों से ऐसे ही जूजते रहेंगे क्योंकि हमारे पास JWST की findings को verify करने के लिए कोई भी टूल मौजूद नहीं है क्योंकि ये पहली बार है कि हम ब्रहममंड को समय में इतना पीछे देख पा रही हैं तो हमें आशा है कि JWST से जब और भी data हमारे पास आएगा तब हम इस पर पुखता तोर पर अपनी कोई राय बना पाएंगे resolving the mystery JWST के data और हमारे पहले से establish किये गए models के बीच ये difference हमें बताता है कि हम शुरुआती universe के बारे में कितना कम जानते हैं हलाकि इस telescope की finding से जो भी debate scientific community में हो रही है उसके लिए हमें और भी ज़्यादा observations की जरूरत है और उन बहतर models की भी जरूरत है जो हमें ये समझा सकें कि hydrogen कैसे उस समय recombine हुआ होगा और galaxies का विकास उस शुरुआती ब्रहममंड में कैसे हुआ होगा आने वाले सालों में हमें JWST से जो भी data मिलेगा और future space mission से मिलने वाले data को combine करके हमें सपस्ट कर पाएंगे कि क्या James Webb के परिणाम किसी नई भातिकी की और इशारा तो नहीं कर रहे या फिर JWST द्वारा की गई ये खोजें किसी पहली का गायब हुआ सिर्फ टुकड़ा भर हैं बस हमें उन्हें सुलजाना है astronomers खास तोर पर European Space Agency दोरा 2023 में लांच किये गए Euclid Mission और चिली में Robinson Observatory से आने वाले future के service data का इंतजार कर रही है तकि वहां से वैग्यानिकों को इस missing puzzle के कोई जवाब मिल पाएं हलाकि इसके साथ ही astronomers हमारे existing models को भी दोबारा से देख रही है कि कि हमारे models में ही कोई कमी तो नहीं है जैसे कि hydrogen को ionize करने के लिए कितने radiation की जरूर थी क्या वो हमारी predict की गई value से कम था या ज़ादा क्या हम यहाँ पर गलत तो नहीं है वहीं कुछ वैग्यानिक मानते हैं कि recombination ने इस प्रक्रिया में एक एहम किरदार निभाया होगा जिसे कि हमने अपने models में नजर अंदाज कर दिया है वहीं कुछ वैग्यानिक ये भी speculate करती हैं कि शुरूआती ब्रहमांड में जो शुरूआती तारों का निर्मान हुआ था वो बहुती ज़्यादा बड़े और बहुती शक्तिशाली थे और उन्हें की वज़े से re-ionization की प्रक्रिया बहुत ज़्यादा तेज हो गई थी लेकिन एक बात निश्चित है कि JWST ने ब्रहमांड की हमारी खोज में एक नया अध्याय खोल दिया है और re-ionization के बारी में ये बहस अब बर्शों तक जारी रहेगी जुलियन मुनोज और उनके सहयोगी इस आशा के साथ इस cosmic mystery पर काम कर रही है कि जब नया डेटा आएगा तो वो re-ionization की true timeline को finally uncover कर पाएंगे और इस cosmic mystery को सुलजाने की दिशा में कदम आगे रख पाएंगे आगे future में होने वाली खोजों से हमें जो भी answers मिलेंगे वो ना सिर्फ re-ionization की हमारी समझ को और इस ब्रहमांड की समझ को reset करेंगे बलकि ये हमारी modern cosmology की foundation को भी और जादा मजबूत कर देंगे वैग्यानिकों के लिए ये समय बहुत ही exciting है JWST से की जा रही हर एक observation हमें इस ब्रहमांड के true nature के और भी करीब लेकर जा रही है हम अब इसे सही माइनों में समझ पा रही है और इसे देखकर लगता है कि James Webb अपने इरादों में पूरी तरह से काम्याब होता नजर आ रहा है conclusion James Webb Space Telescope से मिले results ने एक नई scientific debate को जन्म तो दे दिया है जो हमारे universe के evolution की समझ को बदल सकती है अगर re-ionization हमारे पहले बनाई गई models की अपेक्षा जल्दी खत्म हो गया था तो यह हमारे उन सभी models को भी और हमारे विचारों को भी चुनोती देता है जो हमने उन models को base मान कर बनाई थे जैसे कि पहले सितारे और आकाश गंगाएं कैसे बनी थी और उन्होंने कैसे इस ब्रहमांड को आगेश शेप किया यह खोजे दिखाती हैं कि हम शुरुआती ब्रहमांड के बारे में कितना कम जान पाई है और हमें कितना कुछ सीखना अभी बाकी है जैसे कि जुलियन मूनोज ने बताया कि यह सिर्फ एक या दो आकाश गंगाओं के बदलने का मामला नहीं है बलकि यह पूरे ब्रहमांड की सरचना के विकास का सवाल है जो हुआ तो सही लेकिन हमने और हमारे मॉडल्स ने ऐसा कभी प्रिडिक्ट नहीं किया था लेकिन हमारे मॉजूदा मॉडल्स के बीच आए इस तनाव को हल करने के लिए वैग्यानिकों को और भी ज़्यादा डीटेल्ड अब्जवेशन्स और नई रीफाइंड थेयरीज पर काम करने की ज़रुरत है और भी ज़्यादा मिशन्स जैसे कि यूकलिड मिशन और रॉबिंसन अब्जवेटरी से आने वाले डेटा से हम री आईनाजिशन के रहस्य को सुलजाने का प्रयास कर सकते हैं लेकिन तब तक जेम्स वेब स्पेस टेलिसकोप हमारे पुराने विचारों को चनोती देता रहेगा और हमारे सामने नई खोजों की रास्ते खोलता रहेगा ब्रहमांड के रहस्यों को उजागर करने की ये यात्रा अभी तो शुरू ही हुई है लेकिन एक बात निश्चित है कि हम इनसान ब्रहमांड को कभी पूरा समझ ही नहीं पाई थे ये तो उन आश्चर चकित कर देने वाली खोजों की अभी शुरूआत है जे डवलोष्टी से हमें अभी बहुत कुछ सीखना बाकी है दोस्तों आपको क्या लगता है कि अशुरूआती ब्रहमांड के बारी में अभी हमारी समझ अधूरी है इस पर आपकी राय क्या है हमें नीचे कमेंट शक्षन में जरूर बताईएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को इनेबल जरूर कर लीजिए दोस्तों जल्द मिलेंगे ऐसे ही एक और नई इन्फरमेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए स्टे क्यूरियस, बी हैपी, नमस्कार